आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है, हमें इंटीग्रेट करना है under root x square plus a square divided by x d x को। देखिए इस क्वेश्चन को ऐसे करेंगे, सबसे पहले हम अपना इंटीग्रल लिख लेते हैं, under root x square plus a square divided by x d x. तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, लेट एक्स को मान लेते हैं हम ए टेन थीटा। तो यहाँ से अगर हम दोनों तरफ डिफ्रेंशिएट करें तो dx क्या हो जाएगा, a sec square theta d theta, ये हो जाएगा हमारे पास। तो इसको हम अपने इंटीग्रल में पुट कर देते हैं, तो हमारा ये इंटीग्रल क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा हमारे पास अंडर रूट एक्स स्क्वायर की जगह क्या हो जाएगा, ए टेन थीटा का square plus a square divided by a tan theta, और dx क्या है हमारे पास, ये है a sec square theta d theta. तो यहाँ से हमारे पास इसको क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं under root a square tan square theta plus a square, यहाँ से ये ए से ए कैंसिल हो जाएगा, divided by tan theta into में क्या, sec square theta d theta. तो इसमें से हमारे पास ए स्क्वायर कॉमन आ रहा है, तो यहाँ से ए स्क्वायर कॉमन आएगा तो वो बन जाएगा ए, और ये बन जाएगा हमारे पास one plus tan square theta upon में टेन थीटा इंटू में क्या, sec square theta d theta. अब हमें क्या पता है one plus tan square theta क्या होता है, सेक्स स्क्वायर थीटा, तो उसका अंडर रूट क्या हो जाएगा, सेक थीटा, तो ये जाएगा ए सेक थीटा इंटू में क्या, sec square theta d theta divided by tan theta. इसको हम कैसे लिख सकते हैं, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं a, a sec cube theta into में क्या, कॉट थीटा और क्या डी थीटा, ऐसे लिख सकते हैं हम, क्योंकि वन अपॉन टेन थीटा तो कॉट थीटा हो जाएगा। और इसको हम लिख सकते हैं ए इंटीग्रल में one upon cos cube theta, ऐसे लिख सकते हैं, इंटू में क्या लिख सकते हैं हम, cos theta upon sine theta d theta, ऐसे लिख सकते हैं हम। तो यहाँ से हमारे पास ये क्या हो जाएगा, कॉस थीटा से ये बन जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा, तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा, a one upon cos square theta into में sine theta d theta. Cos square one upon cos square theta को क्या लिख सकते हैं हम, सेक्स स्क्वायर थीटा, ये जाएगा a sec square theta divided by sine theta d theta. अब हम क्या करते हैं, सेक्स स्क्वायर थीटा को हम लिख सकते हैं a one plus tan square theta divided by sine theta d theta.
तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा हमारे पास, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं a integral of one upon sine theta plus tan square theta upon sine theta d theta, ऐसे लिख सकते हैं हम। तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा? ये हमारे पास बन जाएगा इंटीग्रल ऑफ ए, ये हो जाएगा साथ में, ये हो जाएगा वन अपॉन साइन थीटा क्या हो जाएगा? कोसेक थीटा, ये बन जाएगा। और इसको हम क्या लिख सकते हैं? इसको हम लिख सकते हैं टेन स्क्वायर थीटा को हम लिख सकते हैं साइन स्क्वायर थीटा, यानी sine theta into sine theta divided by cos theta into cos theta into में क्या साइन थीटा, और क्या हो जाएगा ये हमारे पास डी थीटा। तो यहाँ पे हमारे पास क्या होगा? यहाँ पे साइन थीटा से साइन थीटा कैंसिल हो जाएगा। तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा? ये हमारे पास बन जाएगा a integral of cosec theta plus ये बन जाएगा हमारे पास tan थीटा, यानी sec theta into tan theta d theta, ऐसे लिख सकते हैं हम। अभी हमारे पास किसकी फॉर्म में आ गए? हमारे पास आ गए स्टैंडर्ड इंटीग्रल की फॉर्म में आ गए। कोसेक थीटा और सेक थीटा tan थीटा हमारे पास होते हैं स्टैंडर्ड इंटीग्रल, ये होता है हमारे पास। तो इनको हम देखते हैं ये क्या होता है हमारे पास, इंटीग्रल ऑफ कोसेक थीटा, ये होता है हमारे पास log of cosec theta minus का कॉट थीटा प्लस का सी, और सेक थीटा tan थीटा का इंटीग्रेशन क्या होता है? सेक थीटा tan थीटा का इंटीग्रेशन होता है हमारे पास सेक थीटा प्लस का सी, ये होता है हमारे पास। तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा? ये हमारे पास इंटीग्रल बन जाएगा ए, अब ये हो जाएगा हमारे पास log of cosec theta minus cot theta और प्लस ये हो जाएगा सेक थीटा प्लस का सी। अब हम क्या करते हैं, हमारे को अब ये हमें किसकी फॉर्म में है, हमें पता है कि ये x बराबर है a tan थीटा के। हमें एक चीज पता है क्या, x बराबर है किसके, a tan थीटा के, ये पता है हमें। तो यहाँ से हम निकाल लेते हैं x अपॉन ए क्या हो जाएगा, tan थीटा। अब इसको हम क्या करते हैं, एक राइट एंगल ट्राइंगल में ले लेते हैं। तो ये हमारे पास हो जाएगा, ये हमने एक राइट एंगल ट्राइंगल ले लिया, ये हमारे पास थीटा, ये हो जाएगा x, ये हो जाएगा a, तो ये हो जाएगा हमारे पास under root x square plus a square. अब यहाँ से इसको हम क्या करते हैं, तो यहाँ से हमारे पास वैल्यूज आ जाएगी, कॉट थीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी, ए अपॉन एक्स, पहली वैल्यू आ गई। कॉसेक थीटा क्या हो जाएगा, कॉसेक थीटा हो जाएगा under root x square plus a square divided by क्या हो जाएगा x, और हमारे पास सेक थीटा क्या हो जाएगा? सेक थीटा हो जाएगा हमारे पास under root x square plus a square divided by क्या हो जाएगा ए, ये हो जाएगा हमारे पास। तो ये वैल्यूज हम पुट कर देते हैं, क्या कॉट थीटा की value a upon x, cosec theta की value x under root x square plus a square divided by x, sec theta की value x under root x square plus a square divided by a. तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा, ये हमारे पास बन जाएगा a log of cosec theta की वैल्यू हम पुट कर देते हैं, ये हो जाएगी हमारे पास under root x square plus a square divided by x, ये हो जाएगा हमारे पास माइनस का ए बाई एक्स, ये हो जाएगा हमारे पास, और ये हो जाएगा प्लस का सेक थीटा, ये या अच्छा ये हो जाएगा ए इंटू में सेक थीटा, ये हो जाएगा under root x square plus a square divided by a plus का सी। तो यहाँ से ए से ए कैंसिल हो जाएगा, तो ये हमारे पास क्या बनेगा अल्टीमेटली, ये बनेगा a log of under root x square plus a square minus a divided by x modulus and, और ये प्लस का under root x square plus a square plus का सी। ये हमारा फाइनल आंसर है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।